हेलो दोस्तो स्वागते आपका मेरी चैनल जिसका नाम है यूटूबर बहुरानी दोस्तो आप सोच रहोंगे कि मेरे हाथ में टमाटर क्या कर रहे हैं तो दोस्तो आज का वीडियो है इनी टमैटों से रिलेटेड येस फ्रेंड आज मैं आपको इनी टमाटर से करके दिखाऊ जिसमें आपको मिलेगा पालर जैसा ग्लो हाँ फ्रेंड्स आपको इनी टमाटर से मैं ऐसा फेशल करके दिखाऊंगी जिसमें आपको पालर जैसा ग्लो मिलेगा फ्रेंड्स हम लोग ना जाने कितने पैसे वेस्ट कर देते हैं पालर मैं जा जाके जा जाके फेशल करवा कर वाके मगर आज का जो यह वीडियो है इन टॉमेटो का फेशल का उसमें आपके जीरो रुपए वेस्ट होंगे येस फ्रेंड आज इस टॉमेटो फेशल में हम जो भी प्रड़क्ट यूज़ करेंगे वो सारे प्रड़क्ट हमें हमारी किचिन में मिल जाएंगे जिसमें हमारा एक भी पैसानी लगने वाला है तो friend मैं आपको आगे बता दू कि आज हम tomato facial कैसे करने वाले हैं तो दोस्तों tomato facial में आज हम इसमें 3 step करेंगे पहला step होगा cleansing, second step होगा scrubbing and third step होगा face pack दोस्तों अब मैं आपको बता दू कि आज हम इस tomato facial में क्या-क्या ingredients करेंगे तो दोस्तों बने रहें इस वीडियो में मेरे साथ और अब मैं आपको आगे दिखाती हूं कि इस facial में हम क्या-क्या ingredients यूज करने वाले हैं इस facial के चाहिए हमें 2 red tomatoes, yes friend फ्रेंड हमें red tomatoes चाहिए fresh red tomatoes चाहिए special के लिए अब हम इन tomatoes को अपने mixi grinder में कट करके डाद लेंगे दोस्तों इन्हें हमें mixi grinder में कट कर लेना है दोस्तों आप आदा यह tomato अपने scrubbing के लिए बचा के रख लें यह आपके next step scrubbing में काम आएका और सारा यह tomato है इसको कट कर लेंगे इसकी दोस्तों अब हमें purity बनानी है जो हमें अब अपने आगे अगले steps में काम आएक friends यह अपने scrubbing में काम करना इक यह दोस्तों यह हमें ऐसे purity बना दी नहीं है इं tomatoes दोस्तों अब है हमारा पहला step cleansing, cleansing में हम यूस करेंगे इस tomato puri को और raw milk को दोस्तों हमें raw milk लेना है कच्छा दूद, दोस्तों आपको पता है कि tomatoes में fruit acid होता है और milk में lectic acid होता है friends ये cleansing करेंगे हम इससे जो हमारे face पे सारी dirt सारी गंदिगी होगी उसको ये remove कर देगा और यह हमारे इस facial का first step है तो आगे मैं दिखाती हूँ कि आपको cleansing कैसे करनी है friends cleansing में हम use करेंगे raw milk raw milk में हम डाल लेंगे one spoon इसका tomato puree हमें one spoon डाल लेना है अच्छे से mix कर लेना है raw milk में आपको अच्छे से mix कर लेना है अब इसको friends आपको अपने face पे apply करना है friends मैं आपको दिखाती हूँ आपको इसको अपने face पे कैसे apply करना है friends यह tomato facial आपको बहुत अच्छा glow देगा और आपको ऐसे करके अपने face पे इसको अच्छे से apply कर लेना है आपको इसको तीन चाह मेंट तक अपने face पे रब करना है ताकि आपके face की जितनी भी सारी dirt है जो हट जाए अच्छे से आपको अच्छे से clean कर लेना है दोस्तों यह हमारे facial का first step of cleansing जिसमें raw milk और टोमेटो प्यूरी यूज की है आपको अच्छे से अपनी नोस अंडर आइज ऐसे करके अपने फोर हैर चीक्स चिन अपर लेप्स सब पर इसको अपलाई करना है और अपनी टू फिंगर से ऐसे ऐसे करके अच्छे से clean करना है अपना face अब मैं कर लिए तू अपना face wash फ्रेंट्स मैंने अपना face कर लिया है wash और आप देख सकते हैं कि मेरा face clean हो चुका है इसमें से dirt सारा remove हो चुका है बढ़ते हैं अपने second step की तरफ जो है scrubbing अब मैं आपको उता दूं कि आपको scrubbing में क्या कर चाहिए इस स्क्रबिंग में चाहिए आपको sugar दोस्तों आपको चीनी ले लेना है चीनी के बाद दोस्तों आपको चाहिए rice flour यह है चावल का आटा अगर आपके पास चावल का आटा नहां हो तो आप चावलों को mixi grinder में पीस के छान के ऐसा स्मूथ सा हो जाए जो आपकी स्किन पर हर्ट ना करें ऐसा बना लें उसके बाद हमें चाहिए दोस्तों हमारी अगें टोमेटो प्यूरी जो हमने बनाई थी फ्रेंड्स अब हम चावल के आटा में चीनी को मिला लेंगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे दोसे धाई चम्मच टोमेटो प्यूरी आप देख लें आपको कितना यूज करना है अब हम इसको अच्छे से कर लेंगे मेक्स दोस्तों हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स हो जाए दोस्तों ए उसके बाद अब हम इसको अपने फेस पे अप्लाई है और अपने फेस पे से स्क्रब करेंगे आपको इसको अपने फेस पर अपने फेस पर लगाना है क्यूंकि दोस्तों इसमें चीनी है तो अगर आप यह ज्यादा कसके अपने फेस पर लगाएंगे तो फिर हो सकता हो जाएं और रेड्नेस भी आ सकती है फ्रेंड्स दोस्तों हमने इसमें चीनी उसकी है जो बहुत अच्छा सोर्स है ग्लाकॉनिक ऐसिट का इसको हम अच्छे से अपने फेस पर लगा लेंगे पांच मिनट तक आपको अच्छे से फैफ मिनट्स तक इसको स्क्रब करना है पूरे चेहरे पर फ्रेंड्स आप है फ्रेंड्स उसके बाद दोस्तों हम इसको पांच मिनट तक ऐसे ही रखेंगे फ्रेंड्स पांच मिनट हो चुके हैं बढ़ते हैं आगे हमने आदा ये टुमेटो बचा के रखा था अपने स्क्रबिंग के इस चैप के लिए तो अब मैं बताती हूं हमें इस आदे टुम करें क्योंकि आपकी स्किन हर्ट हो सकती है इससे इसको अच्छे से आपको अपने पूरे फेस पर स्क्रब कर देना है तो मैटों से दोस्तों इस फेशल से आपके चैरे पर बहुत अच्छा दिलो आएगा बहुत अच्छा निखार आएगा दोस्तों पांच मड़ तक मैंने इसको अपने फेस पर स्क्रब कर लिया है बढ़ते हैं अपने अगले थर्ड इस चैर्ब की और जह वह फेस पैक उससे पहले मैं अपने फेस को वाश कर लेती हूं फिर मिलती हूं आपसे आगे फ्रेंड्स इसक्रबिन के बाद देख सकते हैं कि मेरे फेस की साई डेड स्किन रिमूव हो चुकी है साई टैनिंग अच्छे से रिमूव हो चुकी है बढ़ते हैं अपने लास्ट स्चैप की तरफ जो है फेस पैक friends मैंने अपना face का लिया है wash बढ़ते हैं अपने third step की तरफ जो है face pack face pack में हमें यूज़ करना है हमारी बच्ची हुई साही tomato puree basin दही और lemon जिनकी sensitive skin है वो lemon को skip भी कर सकते हैं आप अगर एक बार patch test करनें अपनी skin के उपर अगर आपको lemon से कोई irritation नहीं हो रही है तो आप lemon इसमें यूज़ कर सकते हैं अब दोस्तों हम जो ये basin है इसमें अपनी tomato puree को mix कर देंगे दोस्तों आपको तो पता है कि basin हमारी skin के लिए कितना अच्छा होता है अब हम इसमें यूज़ करेंगे दोस्तों दही हमें एक चमश दही यूज़ करना है आप सब को पता है कि दही में कितने अच्छे properties होते हैं आपके skin को clear बनाने के दही हमारे चेहरे की सारी dirt को remove करता है अब हम इसमें lemon half lemon squeeze कर लेंगे आपको तो पता है दोस्त लेमन में विटामिन C होता है और कितना अच्छा होता है skin brightening और skin lightening के लिए इस paste को मैं अच्छे से मिला लूंगी मिलाने के बाद मैं अब इसको अपने face पे apply करूंगी आपको इसको अच्छे से मिला लेना है friends फ्रेंड्स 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 अब इस face pack को अपने face पे apply कर लेते हैं चलो दोस्तो मैं इस face pack को अपने face पे apply कर लेती हूं आपको इसको अच्छे से अपने face पे apply कर लेना है friends दोस्तो अगर आप चाहो तो अपनी neck को भी cover कर सकते हैं friends यह face pack आपको 20 में तक रखना है अपने face की ऊपर आपको अच्छे से अपने forehead थोड़ा eyes से दूर अखें दोस्तो क्योंकि इसमें lemon है तो शायद हो सकता है इस face pack को दोस्तो मैं अच्छे से अपने face pack लगा लिया है आप देख सकते हैं मैंने पूरे face pack evenly यह face pack लगा लिया है दोस्तो अब friends इस face pack को हम अपने face pack 20 में तक रखेंगे मिलती हूं मैं आपसे पीस मेट के बाद दोस्तो मैंने कर लिया है face wash और आप देख सकते हैं मेरे चैरे पर कितना अच्छा glow आया है देख सकते हैं friends यह आपकी सारी tanning सारी dead skin सब remove कर देगा और आपके face पर बहुत अच्छा सा glow लेके आएगा friends अगर आप यह तीनों steps जैसे मैंने बताए हैं वैसे follow करते हैं तो आप आपके आपके चेहरे पर एक बहुत सुन्दर glow देखने को मिलेगा यह आपके skin tone को brightening करेगा अगर आप इसको कम से कम महीने में दो बार करते हैं और friends इस facial को जरूर करें जरूर करें और मुझे comment section में बताएं कि आपको आपके चेहरे में glow नजर आया तो friends comment section में जरूर बताना आपको आज कर वीडियो पसंदाया हो तो प्लीज लाइक करना मेरे चैनल को बना सब्सक्राइब किये ना जाना thank you दोस मिलते है अगले वीडियो में till then bye bye